Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर सेवेंटी वन, विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा, तेईस तारीख की है और दसवीं कक्षा के लिए, ठीक है। जिसमें आज हम क्या करेंगे, अपना न्यू टॉप चैप्टर जो हमारा चला हुआ है, लास्ट वर्कशीट में चला था हमारा पर्यावरण, उसमें आज हम नेक्स्ट टॉपिक जानेंगे खाद्य जाल क्या होता है और ओजोन परत क्या होती है, ओजोन परत का निर्माण कैसे होता है, वो सब चीज़ें जानेंगे। तो देखो बेटा बारी बारी से पढ़ते हैं। खाद्य जाल क्या होता है। प्रकृति में विभिन्न आहार श्रृंखलाओं की लंबाई तथा जटिलता में काफ़ी अंतर होता है। आमतौर पर एक जीव दो या दो से अधिक जीवों द्वारा खाया जाता है। अतः एक सीधी आहार श्रृंखला के बजाय जीवों के बीच आहार संबंध शाखान्वित होते हैं तथा एक जाल बनाते हैं। इसे ही हम क्या बोलते हैं, खाद्य जाल कहते हैं। अब देखो बेटा कि हमने कल अपनी एक शाखा तालाब में, जंगल में एक सीधी सीधी सी एक आहार श्रृंखला बनाई थी कि हिरन खाता है घास को हिरन खा रहा है, हिरन को शेर खा रहा है, जबकि ऐसा नहीं होता। हिरन को सिर्फ शेर नहीं खाता या घास को सिर्फ हिरन ही नहीं खाता है, और भी जानवर खाते हैं। तो इस वजह से क्या होता है, एक जानवर दूसरे को खा रहा है, उसको कोई और भी खा रहा है, उसको कोई तीसरा भी खा रहा है। तो हमारा इस तरीके से अगर हम एक आहार श्रृंखला बनाएं तो एक जाल बन जाता है इस तरीके का, ठीक है, जिसमें क्या हो रहा है बेटा, कई प्राणी एक को खा रहे हैं, ठीक है। जैसे अब ये क्या हो गया, ये हमारे समुद्र के अंदर जो पाए जाते हैं पौधे, उनको कौन खा रहे हैं, यहाँ पर ये दिख नहीं रही इसकी इमेज, ठीक है, इसको कोई और खा रहा है और इनको क्या खा रहे हैं, मछली खा रही है। ऐसे ही यहाँ पर देखो बेटा, जो ये ये इमेज थोड़ी ब्लर हो रही है, आपकी बुक में और अच्छे से दिख जाएगी, ठीक है। मान लो ये पेड़ पौधे हैं, इनको कौन खा रहे हैं बेटा, आपको यहाँ पर दिखाए गए हैं ये कि इसको ये बकरी वगैरह या कोई और भी हैं, ठीक है, वो खा रही है इसको, इसको कोई और खा रहा है यहाँ से। अब ये पेड़ पौधे, इसको खर घास है, ये खरगोश भी खा रहा है इसको, इसको ये भी खा रहे हैं हिरन, हिरन को ये लोमड़ी वगैरह भी खा रही हैं। मतलब काफ़ी सारी चीज़ हैं जो एक दूसरे को खा रहे हैं, ठीक है। इसको ये भी खा रहा है, ये भी खा रहा है, यहाँ से ऐसे बहुत सारे हैं। अब यहाँ पर बेटा ब्लर आ रहा है तो एग्जैक्ट यहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ देख रहे हो मेंढक है, मेंढक को कौन खा रहा है बेटा, सांप खा रहा है, ठीक है। और मेंढक को और कौन खा रहा है, यहाँ पे चील और बाज भी खाते हैं। आपने देखा होगा चील बाज भी क्या करते हैं, मेंढक को खाते हैं, ठीक है। और मेंढक क्या करता है, यहाँ से जो चीज़ें मिलती हैं उनको भी खाते हैं, मक्खी मच्छर आदि को खाते हैं ये, ठीक है। और मेंढक सांप के द्वारा खाया जा रहा है, सांप को ये फिर बाज खा रही है, ठीक है। और जो सांप है वो किसको खा रहा है, मेंढक को भी खा रहा है, और किसको खा रहा है वो, चूहे आदि को भी खा जाता है, और ये कौवा आदि, ये कोई पक्षी होता है उसको भी खा जाता है। तो कईयों को खाता है और ये इनका भोजन कोई और होता है। तो इस तरीके से ये एक शाखा बन जाती है। अपनी बुक में इसको आप अच्छे से देख के समझ भी सकते हो, ठीक है। अब बेटा देखो यहाँ पर क्या करते हैं हम, यहाँ पर आपको दिया है, हमारे क्रियाकलाप हमारे क्रियाकलाप पर्यावरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं। पर्यावरण में परिवर्तन हमें प्रभावित करते हैं तथा हमारे क्रियाकलाप पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। तो पर्यावरण के के अंदर जो परिवर्तन होते हैं वो तो हमें प्रभावित करते हैं और जो हमारे क्रियाकलाप गतिविधियाँ होती है वो पर्यावरण को प्रभावित करती हैं। मानव क्रियाकलाप प्रदूषण होता है, जैसे कि वन का उन्मूलन यानी कि वन को उखाड़ फेंकना, उसकी जगह पर कुछ और बना देना, ये समस्याएँ उत्पन्न कर रहे हैं। हम दो प्रमुख पर्यावरण समस्याओं का अध्ययन आज करेंगे, जिसमें ओजोन परत का की हानि हो रही है उसका और कचरे का निपटारा, ये दो जानेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है, इस कार्यपत्रक में हम ओजोन परत के ह्रास पर अध्ययन करेंगे, ओके। तो ओजोन परत के ह्रास किस तरीके से होता है उस पर हम बेटा क्या करने वाले हैं, अध्ययन करने वाले हैं। तो इसके लिए देखो बेटा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये क्या है, पृथ्वी है, ठीक है। इसके चारों तरफ ये क्या है, वातावरण है। इस वातावरण, ये वातावरण क्या करता है, जो सूर्य से हानिकारक किरणें आती हैं, तीन तरीके की किरणें आती हैं, तो उन तीन तरीके की किरणों में से सिर्फ कुछ ही किरणों को ये आने देता है, बाकी किरणों को नहीं आने देता। क्या करता है, बाकी किरणों को ये वापस भेज देता है। लेकिन अगर हमारे पर्यावरण के अंदर एक छेद हो जाएगा तो उसमें से ये हानि किरण, हानिकारक किरणें क्या करेंगी, हमारी पृथ्वी तक पहुंच जाएंगी, जो हमें नुकसान पहुंचाएंगी। और ये क्या होती है, पैराबैंगनी किरणें होती हैं, ठीक है। तो इस तरीके का अगर होल हो जाता है तो सबसे पहले अंटार्कटिका में ये होल हुआ था, जिसके कारण ओजोन परत वहाँ से, ओजोन परत में छेद हो गया था और उसकी वजह से क्या हुआ, वहाँ से हानिकारक किरणें वहाँ तक आ गई और हमें त्वचा का रोग होने लगा वहाँ के रहने वाले लोगों को। तो देखो, ओजोन परत पृथ्वी के चारों ओर एक रक्षा परत होती है जो कि हानिकारक पैराबैंगनी विकिरण, तीन तरीके की किरणें निकलती हैं बेटा सूर्य से, उसमें से एक किरण है पैराबैंगनी किरणें, इनको अवशोषित कर लेती है तथा जीवों को स्वस्थ संबंधी हानियों से बचाती है, त्वचा के कैंसर आदि से। ओजोन परत समताप मंडल में होती है और ये कौन से मंडल में पाई जाती है, वायुमंडल में कई तरीके के लेयर होती है, कई स्तर होते हैं, जिसमें से समताप मंडल जो होता है उसमें ये पाई जाती है, ठीक है। अब ओजोन का निर्माण कैसे होता है, अधिक ऊर्जा युक्त पैराबैंगनी विकिरण ऑक्सीजन अणु को ऑक्सीजन परमाणु में विखंडित कर देते हैं। देखो ये ऑक्सीजन का अणु है क्योंकि इसमें दो परमाणुओं से मिलकर बना है। ऑक्सीजन के परमाणु में सिर्फ एक ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन के अणु में दो ऑक्सीजन है, ठीक है। तो ऑक्सीजन के अणु को ये परमाणु में विखंडित कर देता है ऑक्सीजन के, तो ये एक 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 हो गई, एक एक क्या कहलाता है, परमाणु। जब एक अलग अलग दोनों परमाणु आपस में मिलेंगे तो ये अणु बना देंगे, ठीक है। तो यूवी विकिरण इसको क्या करती है, ऑक्सीजन के परमाणु में तोड़ देती है। फिर ये ऑक्सीजन परमाणु ऑक्सीजन अणु के साथ दोबारा से मिलकर क्या करते हैं, ऑक्सीजन का ओजोन का अणु बनाते हैं, ठीक है।
ऑक्सीजन के अणु के साथ ये ऑक्सीजन परमाणु मिलकर क्या बना रहा है? ओजोन का अणु बना रहा है। इस तरीके से हमारी ओजोन लेयर तैयार होती है। अब ओजोन परत की हानि कैसे होती है? ओजोन परत के ह्रास का मुख्य कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ठीक है। ये गैस है जिसका उपयोग फ्रिज, एसी आदि में किया जाता है, ठीक है। इसका प्रयोग इन सभी चीज़ों में इस्तेमाल करने में किया जाता है। ये केमिकल्स हो गए, ठीक है, ये ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रही हैं, फ्रिज से जो निकल रही हैं किरणें, या अग्निशामक यंत्र हो गए, या पेंट वगैरह हो गए, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिनके कारण क्या हो रहा है, हमारी जो ओजोन लेयर है उसको हानि हो रही है, ठीक है। अब जो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है, ठीक है, यूएनईपी में सभी देशों में सहमति बनी कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जो स्तर है उसको जो 1986 के टाइम पर था वहीं तक ही सीमित रहने दे, उसको आगे ना बढ़ने दे, ठीक है, तक सीमित रखा जाए। और ये क्या था, इस जब ये सहमति बनी थी तो उसको क्या बोला गया, क्योटो प्रोटोकॉल उसको बोला गया था। आप ये अपनी एसएसटी में और अच्छे से पढ़ोगे इसके बारे में, ठीक है। पूरे विश्व में अब सभी ऐसी सभी एसी और फ्रिज उत्पादक कंपनियों के लिए यह अनिवार्य कर दिया गया है कि वे क्लोरोफ्लोरोकार्बन का मुक्त उपकरण बनाएं, यानी कि वो जो भी एसी और फ्रिज वगैरह बना रहे हैं उनमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग ना करें, ऐसा उनको निर्देश दिए गए हैं सब पूरे विश्व के अंदर, ठीक है। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। ओजोन क्या है और ये हमारे लिए कैसे उपयोगी है? तो देखो बेटा, ओजोन क्या है? ओजोन परत पृथ्वी के चारों ओर एक रक्षा परत है जो कि हानिकारक पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित कर लेती है और क्या करती है, हमें जीव जीवों को स्वास्थ्य संबंधी हानियों से बचाती है, ठीक है। अब सीएफसी और यूएनईपी का पूरा नाम क्या है? तो बेटा देखो, सीएफसी का पूरा नाम क्या है? क्लोरो फ्लोरो कार्बन, ठीक है। और यूएनईपी का क्या है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है। अब ओजोन परत द्वारा कौन कौन सी विकिरण अवशोषित किए जाते हैं? तो बेटा कौन से? यूवी किरण या फिर पैराबैंगनी, एक ही नाम है, कैसे ही बोल लो इसको, है एक ही चीज़ ये, पैराबैंगनी विकिरण, ठीक है। चाहो तो आप यहाँ पर भी विकिरण लिख सकते हो। अब वायुमंडल में ओजोन का निर्माण कैसे होता है? तो देखो बेटा, वायुमंडल में ओजोन का जो निर्माण होता है वो आप यहाँ पूरी प्रोसेस ये लिख दोगे। अधिक ऊर्जा जो होती है इसको ऑक्सीजन के अणु को ऑक्सीजन के परमाणु में बदल देती है, फिर ये परमाणु क्या होता है, दोबारा से ऑक्सीजन अणु के साथ अभिक्रिया करता है और हमारा ओजोन को बना देता है, ठीक है। तो ये पूरा लिख दोगे आप यहाँ से, ऑक्सीजन का निर्माण।
ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो, और अगर आपको समझ आ गई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। इस वीडियो में इतना ही है। अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.